इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने नंबर के, अपने मोबाइल के कैसे, किस तरीके से जो है आप अपना स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। किन किन नंबर पर किस किस डेट को आपने फ़ोन किया था, कब कब आपने किन किन नंबरों पर मैसेज किया था, सारा का सारा कॉल डिटेल्स, एसएमएस डिटेल्स सब कुछ इस वीडियो में हम आपको निकालने दिखाएँगे। तो कैसे आप अपने स्टेटमेंट को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में बने रहना एंड तक। और इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो गाइज़ इसके लिए आपको अपने मोबाइल में माई जियो को ओपन कर लेना है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका सिम जियो का ही होना चाहिए, तभी आप अपना स्टेटमेंट को निकाल सकते हैं। तो मैक्सिमम लोगों के पास अभी जियो ही है, सब कोई अभी जियो ही यूज़ कर रहे हैं। तो आपको अपने मोबाइल में जो है जियो को लोड कर लेना है, जो आपका एप्लीकेशन होता है माई जियो का, उसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मैंने इसे इंस्टॉल करके रखा हुआ है और वैसे भी मैक्सिमम लोग इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखते हैं। तो आपको माई जियो को ओपन कर लेना है। माई जियो एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने अब जो है इस तरह से डैशबोर्ड आ जाता है। अब आपको अपना स्टेट स्टेटमेंट निकालने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर आपको थ्री डॉट का आइकॉन मिलता है, यहाँ साइड में इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने काफ़ी तरह के ऑप्शन आ जाते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है माय स्टेटमेंट का, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है माय स्टेटमेंट का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपके सामने जो है डेट आ जाता है, आप कौन से कौन से किस कब से कब तक का स्टेटमेंट जो है देखना चाहते हैं। तो मेरे में जो है अभी ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है, जो कि 19 फरवरी से 25 फरवरी तक, जो कि आज का डेट है। यानी कि 19 से 25 तारीख के बीच बीच में मैंने किन किन नंबरों पर मैसेज किया है या फिर कॉल किया है, सारा का सारा डिटेल्स मेरे सामने खुल के आ जाएगा। अब नीचे में आपको मिलता है यहाँ पे आप किस तरह से अपना स्टेटमेंट चाहते हैं। आप अगर ईमेल में चाहते हैं तो यहाँ से आपको ईमेल में आपको स्टेटमेंट को भेज दिया जाएगा। अगर अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं स्टेटमेंट को तो यहाँ पे आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। और अगर आप थर्ड नंबर पर क्लिक करते हो तो यहाँ से आप अपने स्टेटमेंट को सिर्फ देख सकते हैं। तो गाइज़ मैं अभी आपको सिर्फ दिखाना चाहता हूँ कि आप कैसे अपने स्टेटमेंट को निकाल सकते हैं। तो व्यू स्टेटमेंट पर रहने के बाद अब हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे उसके बाद गाइस कुछ देर लोडिंग लेगा, जो कि हमारे स्टेटमेंट को ये निकालता है। तो तब तक के लिए हम थोड़ा वेट करते हैं। अब दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हो हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। यहाँ ऊपर में आपको अपना नाम देखने को मिलता है, साथ में आपका यहाँ पे आपको अपना एड्रेस देखने को मिलता है, आपका मोबाइल नंबर देखने को मिलता है, सारी चीज़ें यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अब ऊपर में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलता है, माई बिल का, प्लान डिटेल्स का, यूजेज चार्जेस का, समरी का एंड टी एंड सी का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको थर्ड नंबर में एक ऑप्शन मिलता है यूजेज चार्जेस का, तो आपको यूजेज चार्जेस पर क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहला आता है डेटा का, उसके बाद आता है वॉइस का, इसके बाद एसएमएस का। तो अपना स्टेटमेंट आप कौन सा चेक करना चाहते हैं, यहाँ से आप डेटा का भी चेक कर सकते हैं, किस किस टाइप को, टाइम को कौन कौन से डेट में आपने डेटा खर्च किया है। और साथ ही यहाँ पे आप वॉइस का ऑप्शन मिलता है, वो आपको कॉल का देखने को मिल जाएगा, किन किन डेट को आपने किसे कॉल किया था, वो सारा स्टेटमेंट जो है आपके सामने यहाँ पे दिख जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। मैं आपको कॉल डिटेल्स दिखाऊंगा। तो कॉल डिटेल्स को देखने के लिए आपको यहाँ पे वॉइस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको क्लिक हेयर का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको क्लिक हेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइज आप लोग देख सकते हो हमारे सामने सारा का सारा कॉल डिटेल्स आ चुका है। 19 तारीख से आज हो गया 25 तारीख, आज मैंने किसी को भी कॉल नहीं किया है क्योंकि आज मैं सुबह में ही वीडियो बना रहा हूँ। तो 19 तारीख से 24 तारीख तक सारा का सारा डिटेल्स आप देख सकते हो, किस किस डेट को मैंने किन किन नंबरों पर फ़ोन किया हुआ है, और टाइम भी साथ ही साथ यहाँ पे आपको दिखाया जाता है किस डेट को और किस टाइम को आपने किन किन नंबरों पर फ़ोन किया है। सारा का सारा आपको यहाँ से स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब हम आपको बताएंगे आपने किन किन नंबरों पर मैसेज किया है, आपका मैसेज का जो स्टेटमेंट है, डिटेल्स है, वो आप कैसे निकालेंगे। तो फिर से आपको यूजेस चार्जेस पर क्लिक करना है। अब आपको नीचे आपको ऑप्शन मिलता है एसएमएस का, आपको एसएमएस पर क्लिक करना है, फिर आपको क्लिक here पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग देख सकते हो मैंने किन किन नंबरों पर किन किन समय में किस किस समय में जो है किन किन नंबरों को अभी मैसेज किया हुआ है, वो सारी डिटेल्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने नंबर के जो है स्टेटमेंट को निकाल सकते हैं, किन किन नंबरों पर आपने मैसेज किया है, किन किन नंबर को आपने फ़ोन किया है, किस किस डेट को किस टाइम आपने फ़ोन किया, सारा का सारा डिटेल्स आपको कॉल डिटेल्स जो है देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोस चैनल पर लाते रहता हूं ताकि आपको इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।